नमस्कार, सलाम, आदाब, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात, राम राम। आज पुनः हाजिर हैं और पुनः सुबह उठने के बाद सभी उम्मीद करते हैं आप लोग भी सुबह सुबह उठते हैं। मेरी बचपन से आदत है कि तीन बजे से चार बजे मैं उठ जाता हूँ। बाबूजी मुझे इस बात के हमेशा अपने साथ उठाते थे तो आदत सी बन गई है, तो आपको भी आदत बन बननी चाहिए। और सुबह उठता हूँ तो ईश्वर की स्तुति, ध्यान, उसके थोड़ा सा मैं यूट्यूब पर जो भगवान के भजन है थोड़ा सुनता हूँ, फिर योगा करता हूँ। योगा भी यूट्यूब पर, और मैंने भी किताब लिखी है योगा का, इसी उसी करते करते मैंने दिव्यांगजनों के लिए योगा का भी किताब लिखा था जो आपके बीच हम लोग लाए हैं। साथ ही हमारा स्पोर्ट्स पर भी बहुत सारा आप जानते हैं कि स्पोर्ट्स पर भी काम हो रहा है। और अब इस बार मुझे जो टोक्यो पैरालंपिक में उसमें भी मुझे बुलाया गया है। जब अब पैरालंपिक 24 अगस्त से 5 सितंबर तक प्रारंभ होगी, उस बीच में मैं वहाँ अगर सब कुछ ठीक रहा तो वहाँ उपस्थित होऊंगा। और आज आपके बीच हुए हूँ एक अच्छे, जान रहे हैं कि हम लोग जो है आपके बीच लगातार हम आते हैं। और आज जो है हम लोग है, हमने कल तक आपको धारा 26 के बारे में बताया था, आज हम धारा 27 के बारे में बताते हैं और 26वां दिन है आज। तो इस काम के लिए मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ हमारे पूरी टीम का जो इस लगातार आपके बीच इस काम को कर रहे हैं, और हमारे धीरज कुमार धनराज जी जो लगातार आपके बीच यूट्यूब लाते हैं, और ये उन्होंने Bihar association of person with disable ने मिलकर इस यूट्यूब को क्रिएट किया है और लगातार आपके बीच जो है हम हमसे शूट करवाते हैं और लगातार पीछे पड़े रहते कि मैं ज़रा भी थोड़ा सा ढीला होता हूँ तो कहीं नहीं भाई सर आज अभी शूट हो जानी चाहिए और पाँच मिनट का समय लगेगा। तो मैं उन पूरी टीम को धन्यवाद देता हूँ कि आपके बीच इस तरह का वो आते हैं और कोशिश करते हैं कि आपके बीच हमारी बातों को रखें और जिससे आप लोग रूबरू हो सकें और जानकार हो सकें और आप वकील भी हो सकें। तो तमाम लोग हमारे दिव्यांगजन जो करीब इक्यावन लाख लोग हैं, मैं तमाम लोगों को गुजारिश करूंगा कि ये जो धारा है उसके बारे में थोड़ा-थोड़ा जानकारी रखें। तो मैं आज बता रहा था कि धारा 27 है जो दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम है, बहुत महत्वपूर्ण धारा है। धारा 27 जो है पुनर्वास के बारे में बताती है, दिव्यांगजन के पुनर्वास के बारे में, rehabilitation के बारे में बताती है। और rehabilitation क्या होता है, जो आपको पुनर्वास क्या होता है कि जो आपकी ऊर्जा, जो आपकी, जो आपका काम करने की क्षमता या जो आपके शरीर के अंग किसी न किसी तरह जो है लॉस हो चुके हैं, कोई ना कोई आपका अंग प्रभावित हो गया, संवेदी अंग प्रभावित हो गया, तो उस संवेदी अंग को कैसे हम आप मैक्सिमम यूज करने लायक बनाएं, उसी पर पुनर्वास करने की बात कही गई है। चाहे वो शुरुआती दौर में जब आप इस धरती पर किलकारी भरते हैं, और जब किलकारी भरते हैं तब से लेकर और अंतिम समय तक, अंतिम यात्रा तक आपको किस तरह की आवश्यकता है और कैसे पुनर्वासित किया जाएगा, इस पर सरकार को ध्यान देना है। और इस समुचित सरकार को इस बात पर पूरी ध्यान रखने की ज़रूरत है, कि उसको पुनर्वास करने की ज़रूरत है, कल्याण करने के लिए लोक कल्याणकारी योजना बनाने की ज़रूरत है और यही धारा सत्ताईस है। तो बंधुओं, धारा सत्ताईस आपके लिए पूरा का पूरा महत्वपूर्ण है और वरदान है। इस हद और इस अधिकार को आपको बार बार याद रखना है। तो आपके ज़िंदगी में धारा सत्ताईस जो दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम का है, ये बहुत महत्वपूर्ण है। जैसे कि आपने बताया कि आप किलकारी भरते हैं, धरती पर आते हैं और आपको मान लीजिए कोई डाउन सिंड्रोम है या कोई स्पास्टिक है, आपको ऑक्सीजन नहीं मिला, ब्लू बेबी हो गए, तो आपका जैसे मैंने बताया था कि मैंने यूनाइटेड नेशन में भी अपनी बात को रखा नियोनेटल स्क्रीनिंग, तो और आपके बारे में बताया था, तो उसी समय से माता पिता और बाकी लोग जो डॉक्टर्स हैं उसको ध्यान देने की ज़रूरत है। कहीं बच्चा जो है एट रिस्क नहीं है, कहीं बच्चा आगे जाकर किसी न किसी तरह का डिसेबिलिटी का शिकार तो नहीं हो सकता है। तब से लेकर सरकार तो काम कर रही है आपको नियोनेटल स्क्रीनिंग लेकर आपका जो है अब बताया था एस एन सी यू है, स्पेशल नियोनेटल केयर यूनिट है, वहाँ पर बच्चे को जो है नर्सरी किया जाता है, पालने के लिए सारी व्यवस्था है, इंक्यूबेटर्स की व्यवस्था की गई है। इसके बाद आप जब तक तीन साल तक होते लगातार हेल्थ केयर जो हमारे हैं आपको रेगुलर चेकअप करेगा और देखना है कि उसको कोई हेल्थ प्रॉब्लम है उसको दूर करें। और तीन साल से ऊपर जो छः साल तक है आंगनबाड़ी जो सेंटर्स में आपके लिए पूरी पुनर्वास की व्यवस्था की गई है, कैसे विशेष आवश्यकता वाले बच्चे को उसकी जो है फीडिंग हो, भोजन न्यूट्रिशन मिले, उसको थोड़ा लालन पालन हो, कॉग्निटिव डेवलपमेंट हो, कैसे उसका मानसिक और शारीरिक विकास हो, तो काम करते ही है आंगनबाड़ी सेंटर के बाद छः साल से अठारह साल तक जो हमारे जो शिक्षा विभाग के द्वारा जो है भी आपकी शिक्षा के लिए पूरा कार्यक्रम किया जा रहा है, कई प्लानिंग किए गए हैं। और आपने कल ही देखा कि हमारे शेखपुरा से जो हमारे बीईपी के द्वारा दिव्यांग बच्चों को जो है ट्राईसाइकिल, इसके अलावा व्हील चेयर, इसके अलावा हियरिंग एड और ब्रेल स्लेट्स के साथ साथ जो इंटेलेक्चुअली बौद्धिक दिव्यांग है उसके लिए विशेष किट भी दिया गया। तो लगातार शिक्षा विभाग भी लगातार कर रही है, उसके रिसोर्स टीचर उपलब्ध हैं हर ब्लॉक्स में, जो इंटेलिजेंट टीचर हैं घूम घूम कर जो आईपी के माध्यम से माता पिता को ट्रेनिंग देते हैं और इसको स्कूल से जोड़ने का काम कर रहे हैं। और अठारह वर्ष से ऊपर आप जानते हैं सरकार जो है आ, जो मैंने छः साल से अठारह तक तो विशेष स्कूल के लिए आपको व्यवस्था की गई, जो बच्चे सामान्य स्कूल में नहीं पढ़ सकते हैं। आपने देखा होगा कि छात्रावास की व्यवस्था की गई है, जैसे बिहार में ब्लाइंड स्कूल छात्रावास है जो दस क्लास तक है, जैसे कि पटना में है, इसके अलावा दरभंगा में है, भागलपुर में मिडिल क्लास तक है। इसके अलावा आपने देखा होगा डेफ और हियरिंग इम्पेयर्ड जो छात्रों के लिए पटना में भी उसकी व्यवस्था है, भागलपुर में है, मुंगेर में है, दरभंगा में है। तो आपने देखा। इसके अलावा स्वयंसेवी संस्थाएं भी जो है पुनर्वास के लिए काम करती है और सरकार उसको अनुदान भी देती है। तो भारत सरकार के साथ साथ जो है बिहार सरकार भी कई योजनाएं है। और आपने देखा होगा कि संबल योजना है, संबल योजना के तहत दिव्यांगजनों के लिए जो है आपको कोई भी विशेष आवश्यक आवश्यकता के लिए ज़रूरत होती है, जैसे कि ट्राईसाइकिल है या बैटरी चलित गा, गाड़ी है या आपको व्हील चेयर की व्यवस्था करना है या असेसमेंट कैंप लगाना है या सर्टिफिकेशन का कैंप करना है, वो तमाम काम जो है बिहार सरकार के द्वारा भी होता है। लेकिन ये जो है जो ऊँट के मुंह में जीरे के समान है, बहुत काम करना बाकी है, क्योंकि पुनर्वास एक व्यापक शब्द है। आपने देखा होगा कि अदर कंट्रीज़ में छोटी छोटी शुरू से हर जो दिव्यांगजनों की आवश्यकताएं अलग होती है, हर एक दिव्यांगजन दूसरे दिव्यांगजनों से डिफरेंट है, तो उसके नीड बेस, उनकी उनकी प्रत्येक दिव्यांग की क्या आवश्यकता है, इसको शुरुआती समय में असेसमेंट करके इसको फाइल होना चाहिए। जैसे कि UDID बन रहा है, वहीं पर इसको जो है मार्किंग कर देना चाहिए, उसे अटैच कर देना चाहिए कि जो हमारे जो दिव्यांगजन हैं उस दिव्यांगजनों की क्या क्या है। मान लीजिए उसको आपने एक बार अगर कोई उसके एम्प्यूटीज हो गए, पैर आर्टिफिशियल लिम्स दे दिया, तो उसके बाद जब वो बढ़ते हैं तो बढ़ते तो शरीर भी बढ़ता है या कभी छोटा होता है, तो उसकी ज़रूरतें जो है उसके हिसाब से रेगुलर उसको असेसमेंट करने की ज़रूरत है, रेगुलर उसको फिटमेंट करने की ज़रूरत है। अदरवाइज़ क्या होगा कि वो फिर जो है उसको नुकसान पहुंचाएगा या उनको कष्ट देगा। इसी तरह आपने देख सेरेब्रल पाल्सी है, बच्चे हैं, उनको शुरुआती समय से जो फिजियोथेरेपी की ज़रूरत होती है, ऑक्यूपेशनल थेरेपी की ज़रूरत है, स्पेशल एजुकेटर की ज़रूरत होती है, जो जो बहुत विशेष आवश्यकता वाले बच्चे हैं, जिसमें ऑटिज्म है, सेरेब्रल पाल्सी है, इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी है, मल्टीपल डिसेबिलिटी है, लर्निंग डिसेबिलिटी है, ब्लाइंड है, डेफ बच्चे हैं, इनके लिए जैसे कि जिसकी आवश्यकता है उनको असेसमेंट करने की ज़रूरत है। क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट है या जो BMR है वो असेस करेंगे कि उनकी क्या क्या डिलेड है विकास में और उनको क्या क्या ज़रूरत है विशेष, जैसे कि अगल अलग अलग उसका रिटार्डेशन जो है या डिग्री ऑफ रिटार्डेशन अलग अलग होता है, माइल्ड, मॉडरेट, सीवियर, प्रोफाउंड, तो सब लेवल पर उनको जो स्कूल जा सकते हैं उसको अलग से व्यवस्था करना है, जो स्कूल नहीं जा सकते उसके लिए अलग व्यवस्था है, जो पूरे बेड पर लेटे रहते हैं, जो है प्रोफाउंड जो डिग्री ऑफ रिटार्डेशन है या दिव्यांगता है, तो उस बच्चों के लिए भी क्या सरकार कर सकती है, उसके पुनर्वास करने की ज़रूरत है। उसमें बहुत व्यापक काम करने की ज़रूरत है। अभी जो भी काम हुआ है बहुत बहुत कम काम हुआ है, इसमें विशेषज्ञ की ज़रूरत है, इसमें सरकार को और ध्यान देने की ज़रूरत है। और हम तमाम जो एसोसिएशन चलाते हैं या तमाम पेरेंट एसोसिएशन है या association of person with disability, मैं तमाम लोगों को बोलना चाहूँगा, सरकार को बार बार आप आगाह कराएं। अलग अलग जैसे ब्लाइंड लोग की क्या आवश्यकता होती है उनके अलग, जो डेफ बच्चे हैं उनके लिए जैसे उसके साइन लैंग्वेज इंटरप्रेटर की आवश्यकता होती है या ट्रेनिंग की ज़रूरत होती है, इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी बच्चे के विशेष स्कूल की आवश्यकता होती है। उसी तरह जो डेफ ब्लाइंड बच्चे हैं उनके बता ही दिया, लर्निंग डिसेबल बच्चे हैं उनके लिए, और ऑटिस्टिक बच्चे हैं उनके लिए और विशेष तरह की आवश्यकता होती है, उनको विशेष टीचर की आवश्यकता होती है। और सामान्य स्कूल में समावेशी शिक्षा कैसे हो, तो व्यापक पुनर्वास की योजना सरकार को बना बना ही रही है, लेकिन इसमें बहुत काम करने की ज़रूरत है। और हमको लगता है कि बाद में जब पढ़ेंगे सेक्शन, मैं बताऊंगा सेक्शन 38 जो बहुत जिसको विशेष सपोर्ट की आवश्यकता है, उनको और जो है सपोर्ट की आवश्यकता देने की आवश्यकता है, जो सेक्शन 38 जब आएगा, 38 नंबर जब धारा आएंगे तो मैं उसमें बताऊंगा। तो बंधुओं, जो धारा 27 है ये पुनर्वास की तमाम बातों की बोलती है। आप जो है आप इस संसार में जब पैदा हुए हैं तो ये हमारी सम, सरकार की जवाबदेही और जिम्मेदारी है कि आपको पुनर्वासित करे। आपको अगर रोज़गार नहीं मिल रहा है तो रोज़गार कैसे मुहैया कराया जाए, अगर आपको शिक्षा नहीं मिला है तो शिक्षा कैसे मुहैया जाए, आपको शादी ब्याह नहीं हो रहा है तो शादी ब्याह कैसे प्रोत्साहित किया जाए, आपको जो अगर कहीं बाहर आना जाते हैं तो आपको जैसे रेलवे रियायत है, इसके अलावा आपको कोई विशेष इक्विपमेंट चाहिए उसकी भी व्यवस्था करनी है, आपको कोई आपको अलग तरह की और कोई आवश्यकता है जैसे कि एक्सेसिबिलिटी की आवश्यकता है, उस पर भी सरकार को ध्यान देने की जो बाद में हम अलग सेक्शन में बताएंगे। तो पुनर्वास एक व्यापक है जिसमें जिस जिस दिन बच्चे जन्म लेते हैं से लेकर और जिस दिन वो अंतिम सांस अंतिम यात्रा करते हैं। जैसे आप जानते हैं बिहार में जो है कबीर अंत्येष्टि योजना है, जो अंतिम में अगर जो कोई व्यक्ति कोई भी व्यक्ति गरीब व्यक्ति के लिए है तो दिव्यांग व्यक्ति भी सारा जन और जो भी सरकार की जो पॉवर्टी एलिवेशन स्कीम से गरीबी उन्मूलन योजना है उसमें भी दिव्यांग व्यक्तियों को जोड़ने के जो बाद की धाराओं में धारा 37 में मैं भी बताऊंगा। तो अभी जो धारा 27 है उसमें पुनर्वास के लिए सरकार को विशेष व्यवस्था rehabilitation की बात कही गई है। तो चाहे वो शुरुआत में इलाज का बात हो, देख रेख करने की बात हो, स्कूल की बात हो, नौकरी की बात हो, या कहीं आने जाने सम्मानपूर्वक जीने की बात हो, सारे बातों को पुनर्वास में रखा गया है। या वोकेशनल ट्रेनिंग की बात हो, कोई स्किल ट्रेनिंग की बात हो, तो तमाम चीज़ों को या उनके अभिभावक को उससे भी नहीं या फैमिली लोग उनसे प्रभावित हो रहे हैं उनको भी पुनर्वासित करने की ज़रूरत है। तो ये धारा 27 जो है rehabilitation और पुनर्वास के बारे में व्यापक बताया गया। इसमें बहुत काम काम हुआ है। हम तमाम लोगों से जो दिव्यांगजन हैं उनसे आग्रह करेंगे और एसोसिएशन जो हैं, जो पेरेंट एसोसिएशन या दिव्यांग के संगठन है या स्वयंसेवी संस्था है, कृपया समय सरकार को इस बात की अवगत कराएं कि जो अब 21 प्रकार की दिव्यांगता है उस हर एक दिव्यांगता की पुनर्वास करने की अलग अलग आवश्यकता है, ज़रूरत है कि एक बिहार में जो है स्टेट लेवल का जो है rehabilitation जो है इंस्टीट्यूट इस्टेब्लिश होने का, जहाँ किस प्रकार की भी दिव्यांगता हो, जो धारा 27 में बताया गया। उम्मीद करते हैं कि जल्दी हमारे बिहार में भी जो स्टेट लेवल के जो rehabilitation सेंटर्स की जो स्थापना होगी और जहाँ पर जो है कि सभी 21 प्रकार के दिव्यांग के विशेषज्ञ रहेंगे और हर दिव्यांगों की क्या क्या आवश्यकता है सरकार को अवगत कराएंगे और सरकार भी उसके लिए अलग अलग जो है दिव्यांगों के लिए अलग अलग तरह से पुनर्वासित करने की व्यवस्था करेगी। तो उम्मीद करते हैं कि धारा 27 जो है बहुत महत्वपूर्ण है, बहुत काम होने की ज़रूरत है और हमको भी जानने की ज़रूरत है। तो ये धारा 27 एक बड़ा वरदान है, एक हथियार है दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम में, और इसका उपयोग करने के लिए हमें तमाम कोशिश करनी चाहिए। और ये सरकार की पूरी की पूरी जवाबदेही और जिम्मेदारी है, बिहार सरकार की और भारत सरकार की भी, और तमाम स्वयंसेवी संस्थाओं के भी, कि कैसे हम दिव्यांगजनों को पुनर्वासित करें, उसके के क्या व्यापक योजना बनाएं, सब कोई सामूहिक रूप से। और हमारे पुनर्वास विशेषज्ञों को भी ज़रूरत है कि सब कोई के साथ मिल के एक योजना तैयार करें जिसमें सभी इक्कीस प्रकार के दिव्यांगजनों को पुनर्वासित किया जा सके। तो उम्मीद करते हैं कि आज आपको ये धारा सत्ताईस पसंद आई होगी। आज के लिए इतना ही, फिर कल मिलते हैं अलग धारा के साथ। तब तक के लिए विदा लेते हैं, नमस्कार।